Hello and welcome to the video lecture. इस video lecture का title है Cytogamy in Paramesium. Paramesium में कोशिक का युगमन. Paramesium में कोशिक का युगमन सर्व प्रथम आर वीचर मैनने Paramesium Chaudetum Prajati में दर्शाया था. ऐसे में दो पेरामेशिया जो लगभग 200 माइक्रॉन लंबे होते हैं वो आपस में जुड़ते हैं और इन जुड़े हुए पेरामेशियम को हम साइटो गॉर्मेंट्स कहते हैं लेकिन इन दोनों पेरामेशियम में कॉन्जुगेशन के समान नुपलियर एक्सचेंच नहीं होता हैं या gamit nuclei केवल एक ही individual के अंदर fuse होते हैं जैसे की autogammy में होते हैं तो ये conjugation से मिलता जोलता है क्योंकि दो peramitum वापस में fuse करते हैं oral side पर जहां पर इनका cytostome होता है और ये autogammy से इसलिए मिलता है process इसलिए resemble करता है क्योंकि ऐसे में जो एक ही individual के अंदर gamit nuclei fuse होते हैं तो एक तरह से ये self fertilization है in conjugants ऐसे जुड़े हुए peramitum को हम cytokomins कहते हैं लेकिन उनमें nuclear material का exchange नहीं होता ये process को लगभग 13 गंटे का समय लगता है और ये cytokammy process कहलाता है इस वीडियो में इतना ही कर दो कर दो लगता है जायं कर दो लो का लिए इस चाहर राद से बढ़ीज रड़ के अगाहँ छिए रिए ये वार नहीं जाविए लिए पट्राव टार्वा के खना से कहते है